Hello everyone and welcome back guys. इस वीडियो में मैं कुछ आंकड़े आपको बताऊंगा इस एक प्लेयर के बारे में जो सुन के आप चौंक जाएंगे। मतलब आप बोलोगे कि हम क्या किसी और देश में रहते हैं कि हमें ये नहीं पता था। जी हाँ, अगर आपने मेरा पिछला वीडियो देखा हो, it was जो पॉडकास्ट की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, विद जो मॉरिसन, उसके पहले का जो वीडियो था that was about Zuala, Lalrinzuala Lalbiaknia, जिन्होंने अभी रिसेंटली कुछ बहुत बढ़िया अचीव किया है। He broke Sunil Chhetri and Mohammad Rafi's record of being of scoring the highest number of goals in an I League season. जो पहले का रिकॉर्ड था 14 in 23 appearances by both Chhetri and Rafi, and Zuala already has 15 in 18 appearances, तो और मैचेस उनके लिए बचे हैं, so I am sure that he is going to go even further with this record. और उस वीडियो में अगर आपको याद हो, मैंने एक दो और इंडियंस का मेंशन किया था जो टॉप 15 I League स्कोरर्स हैं uh, इस सीज़न के। उसमें 5 इंडियंस हैं, जिसमें से एक और है, जुआला तो है ही है, और एक और का नाम है david lalhlansanga. जी हाँ, ये भी जुआला की तरह ही मिजोराम के ही है। I League में अगर आप पूछो इन्होंने क्या इतना खास किया है इस सीज़न, वेल 20 अपीयरेंसेस में, जिनमें से काफ़ी सारे अपीयरेंसेस बेंच से आए हैं बाय the way, इनके हैं 5 गोल्स और 2 असिस्ट, तो मतलब कि 7 गोल कॉन्ट्रीब्यूशंस है। लेकिन दो और ऐसे टूर्नामेंट्स हैं जिस, जिनमें ये खेले हैं, दो और कॉम्पिटिशन्स में, जहां पर के उन्होंने धूम मचा दी है। और अगर आप इन तीनों कॉम्पिटिशन्स को कंबाइन करो तो इनके गोल्स पता है कितने हैं इस सीजन? 32। जी हाँ, आपने सही सुना, 32 goals in all competitions by an Indian in a, in one, in a singular season. आपने सुना था पिछली बार ये कब हुआ था? मुझे तो पता भी नहीं हुआ भी है या नहीं, because David के डूरैंड कप में 3 अपीयरेंस में 6 गोल, उसने मुंबई सिटी एफसी के अगेंस्ट भी स्कोर, स्कोर किया डूरैंड कप में। डूरैंड कप को की लेवल तो आपको पता ही है, राइट? सब, सब इंडिया के टॉप टीम्स खेलते हैं, उसमें ISL टीम्स भी खेलते हैं, I League टीम्स तो है ही। और बाय the way ये मोहम्मडन स्पोर्टिंग के प्लेयर है, अगर आपको नहीं पता हो। एंड उसके बाद सीएफएल में, मतलब कैलकाटा फुटबॉल लीग, आपको पता है that India में जितने भी स्टेट लीग्स है, Kolkata being you know the mecca of Indian football, Calcutta football league जो है वो सबसे ज़्यादा कंपेटिटिव, सबसे ज़्यादा टफ लीग है। तो उसमें उन्होंने स्कोर किए 21 गोल्स, 21 गोल्स, एंड उसके साथ टॉप स्कोरर भी रहे कैलकाटा फुटबॉल लीग के। तो मतलब कि वहाँ के 21, यहाँ डूरैंड कप में 6, 27 एंड I League में 5 गोल्स। सो मतलब 32 गोल्स इन ऑल। गाइस, सबसे बड़ी बात मुझे पता है क्या लगती है कि इसकी कोई बात ही नहीं कर रहा।
ये I am pretty sure आपको भी ये नहीं पता था। आपको अगर पता हो तो you know you are one of the very few people who actually has has noticed David Lalhlansanga in a season where we're talking about, you know, Vikram Pratap uh, for good reason. But in a season where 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 you know people are also now noticing Zuala and his exploits, यार डेविड एक और एक ऐसे प्लेयर है, बाईस साल के हैं, 22 इयर्स ऑफ एज, जो कि प्रॉबली द फ्यूचर। मैंने you know कल जो मॉरिसन के साथ जो पॉडकास्ट किया उसमें जो कह रहे थे कि इंडिया में ना, अगर जब मैंने उनको जुआला के बारे में बताया कि उन्होंने ये किया है, तो उन्होंने कहा कि मैं मानता हूँ अच्छा अचीवमेंट है जुआला का, लेकिन he said that he should be, इतना कोई बड़ा रिकॉर्ड नहीं है। He if he would have scored about thirty forty goals in a season, तब मैं बात मानता कि भाई किसी ने कोई बहुत बड़ा झंडा गाड़ा है Indian football में। लेकिन he said that जुआला ने वो नहीं किया है, तो it he said that while it is a good achievement for him, it is not a world beating thing, which you know which is something that I can I can understand from somebody else's perspective for sure. But अगर वो अच्छी अचीवमेंट है तो आप डेविड लालहनसांगा के सीजन के बारे में क्या कहोगे? पहले आपने I don't know इनका नाम सुना होगा या नहीं, ये एजॉल के अंडर 18 टीम में थे, जैसे मैंने कहा मिजोरा मिजो बॉय है, मिजोराम से आते हैं। और उसके बाद पिछले सीज़न भी ये एजॉल में थे, इस सीज़न ज्वाइन मोहम्मडन स्पोर्टिंग। और एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ हुई है गाइज इनके साथ, जो कि which is a good segue into something that I actually want to talk about about David, which is that अगर जो जो प्लेयर अच्छा खेल रहा है, right, obviously ISL clubs are always on the lookout for, because recent seasons में आपको ऑलरेडी पता है that I League second division है और ISL टॉप डिवीजन है, तो I League में जब कोई INDIAN PLAYER अच्छा करता है तो जाहिर सी बात है कि कोई ISL क्लब उसे उठा लेता है। Uh, तो obviously the their eyeballs are always on the I League कि कौन सा इंडियन अच्छा कर रहा है। तो डेविड के ऊपर भी काफ़ी सारे आईबॉल्स रहे हैं and he almost in this January signed for East Bengal for the following season. लेकिन Mohammedan Sporting being top of the I League this season, and अगर वो जीत गए I League, which in all likelihood looks like you know they might, तो वो भी ISL में खेल रहे होंगे राइट अगले सीजन। तो मोहम्मडन ने अपॉर्चुनिटी ली डेविड को बता बोलने की कि आप रुक जाइए because हम भी ISL में खेलने वाले हैं अगले सीजन, तो आप हमारे साथ खेलिए ईस्ट बंगाल की जगह पे। तो डेविड ने लेकिन वहाँ पर उन्होंने उनसे कहा, और this is the you know this is what makes this his achievements even more remarkable this season. उन्होंने कहा कि मुझे ज़्यादा गेम टाइम नहीं मिल रहा है because in the first half of the season जो 20 अपीयरेंसेस में 5 गोल्स की मैंने बात करी I League के, तो उन 20 अपीयरेंसेस में काफ़ी सारे he was coming off the bench, he was not starting because the foreigners were starting in the Mohammedan Sporting lineup. So बेंच से आने के बावजूद उनको, उनका, उनका ऐसा रिकॉर्ड है, उनके seven, uh, you know goal contributions है इस सीजन। और वहाँ पर मोहम्मडन ने उन्हें कहा कि ठीक है, then अगर गेम टाइम की इशू है then obviously you know we can do something about it. And तब से he is been getting some starts at Mohammedan because they want to keep him, because they are eyeing, uh, the ISL next season, and obviously they don't, you know, which player would want to le- lose a player like David, who's, you know, such a, such a big potentially, like a talented player, big potential, um, and top division में अगर आपके पास ऐसा player हो Indian अगले season, तो obviously, you know, there's, there's gonna be a lot of teams who might vie for his signature, लेकिन Mohammedan, as smart as they are, they try and do everything to keep him. लेकिन तो अभी के लिए मोहम्मडन में ये खेल रहे हैं, अगले सीज़न का पता नहीं अगले सीज़न, अ, कहाँ होंगे, you know, you never know if there is a big offer that comes along. लेकिन one thing that you know I'd like to shed light on, which is that, uh, जो के साथ जो मेरा पॉडकास्ट हुआ, you know he made some really, अगर आपने नहीं देखा हो guys, I'd really, uh, highly recommend, अगर आप Indian football के बारे में आपको कुछ पर्सपेक्टिव्स चाहिए, इंटरेस्टिंग पर्सपेक्टिव्स है, जो कि not that मैं हर पर्सपेक्टिव से अग्री करता हूँ और कुछ डिसएग्रीमेंट्स भी हुए थे पॉडकास्ट पे अगर आपने देखा हो, uh, लेकिन his insights are always so interesting to me, and he said, and this is probably something that, you know, this is not, this is not something new that he said, लेकिन कोई भी प्लेयर 19, 18, 20, 22 का अगर है, 22 तक मैं बोलूँगा, 22 23 तक, हुज अ टैलेंट, राइट, अगर आपको दिख रहा है कि भाई ये बंदा he can literally be a world beater in, in football, तो the ceiling for that player यार, it can not be the ISL. ये बात आप भी मानते हो, because Indian football की ओवरऑल जो लेवल है वो बहुत ज़्यादा खास अब तक नहीं है। तो अगर हमारे पास कोई ऐसा प्लेयर है जिन्हें हमें, जिसको हमने नोटिस करा है, which who is एक फाड़ू प्लेयर है, as soon as possible he needs to get out of the country, because वहाँ पर क्या होगा, अगर आप नेशनल टीम की भी हम बात करें तो जब प्लेयर्स हमारे बाहर खेलेंगे, बेटर लीग्स में खेलेंगे, बड़े लीग्स में खेलेंगे, नेशनल टीम की क्वालिटी ऑटोमेटिकली हमारी इंप्रूव हो जाएगी, because we'll just have better quality players to play for the national team, right. So बात यार ऑनेस्टली मोहम्मडन स्पोर्टिंग और ईस्ट बंगाल या मोहन बगान या केरला ब्लास्टर्स या मुंबई सिटी एफसी की है ही नहीं। प्लेयर्स लाइक डेविड जो 22 साल के हैं, जो कि इतने भी यंग नहीं है अब, but he is not, it's not like he 17 और 18। Same with Zuala, same with a lot of other players who, who are showing a lot of potential. यार the ceiling can not be कि ISL में क्या उन्हें एक बड़ा कॉन्ट्रैक्ट मिलेगा, क्या वो एक बड़ा ISL में, यार अगले सीजन मेरे को एक बात बताओ, ISL में अगले सीजन अगर डेविड खेले या जुआला खेले और उन्होंने 20-22 गोल्स भी स्कोर कर दिए, तो मेरे को बताओ कौन सा ऐसा बहुत बड़ा फ़र्क पड़ जाए। 20-22 गोल्स वैसे भी you know it's tough, लेकिन I am saying that वो हुआ भी तब भी आप, so my point is that top division ही जो है वो ही इतनी ज़्यादा कंपेटिटिव नहीं है, तो उसके आगे आप कहाँ जाओगे।
They have to get out of the country and play in more competitive leagues for them to actually come back and as better players. So I really hope, yaar, I really hope that, you know, players like David Joke, whose exploits have just been nothing short of fantastic, and it's insane how very few people, or almost I dare say nobody, is talking about this guy. हालांकि इगोर स्टीमैच ने रिसेंटली कहा कि he is he is keeping an eye on some of the good players in the I League, and उन्होंने डेविड को भी मेंशन किया। And I really feel like अगर you know if he can end the season on a high, जो कि ऑलमोस्ट अब ख़त्म हो गया Indian football season, I really hope that he gets a he is at least in the squad for Kuwait and Qatar, because I feel like you know this guy, he deserves it. Why not, yaar? Why not? Why, why, why do we have to wait for him to sign for an ISL club or for him to play in the ISL with Mohammedan itself, for him to, you know, be considered for the national team? He, he deserves to be in there immediately. So yeah, आपको क्या लगता है इसके बारे में? क्या आपको पता था डेविड के बारे में? आ, और अगर आपको नहीं पता था तो अब आप, आपके क्या थॉट्स हैं इसके ऊपर? Do you agree that they should get out of the country immediately so that they can actually get better as players, जो कि उनके लिए तो अच्छा होगा ही होगा, लेकिन हमारी नेशनल टीम के लिए भी अच्छा होगा। आपके जो भी थॉट्स हैं प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। Thank you very much.